Latest updates के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
देवेश्वर, देवी रेणुका और महर्षि जमदग्नि का विवाह देखकर मेरे मानस में अपने विवाह की स्मृतियां जीवंत हो उठी है।
हाँ देवी, हमारा विवाह भी तो कुछ ऐसे ही तो था। मैं ठहरा पर्वतों और शमशानों में वास करने वाला, और आप गिरिराज हिमवान की पुत्री। किंतु प्रिय,
किंतु क्या देवेश्वर, इस किंतु के पीछे क्या रहस्य छुपा है जो आपके मुख पर हंसी बिखर गया?
मुझे एकाएक आपके पूर्व जन्म का स्मरण हुआ है, जब आपने सती रूप में जन्म लिया था।
उस जन्म में ऐसा क्या हुआ था देव जो आपको एकाएक स्मरण हो आया?
देखिए ना, देवी रेणुका ने किस प्रकार समस्त धन वैभव को ठुकरा दिया। इसी प्रकार आपको आपके पूर्व जन्म के पिता दक्ष ने मेरे प्रति कितनी उल्हानाएं दी थी कि वो भभूतधारी है, नाग और सर्प उसके आभूषण है, शमशान में रहता है, किंतु आपने उनकी उल्हानाओं की उपेक्षा करके समस्त सुख वैभव को त्याग करके मुझे अपनाया।
हाँ देव, क्योंकि मैं उस समय भी देवी रेणुका की भांति जानती थी कि एक नारी का सुख उसके पति के साथ ही होता है, और ये शाश्वत सत्य भी है। पति का प्रेम ही उसका अनमोल आभूषण होता है। पति के प्रति संपूर्ण समर्पण से अधिक उसके लिए और कोई भक्ति नहीं है। इसीलिए तो अरुंधति अनुसुईया जैसी नारियां अपनी पतिव्रत धर्म के कारण महान बनी है, और उनकी महानता के समक्ष केवल प्रकृति ही नहीं, स्वयं ईश्वर को भी झुकना पड़ा।
सत्य है देवी, पतिव्रता स्त्री सदैव महान रही है और हर युग में महान रहेगी। नारी की इस शक्ति को तो मेरा भी नमन है देवी।
दाम्पत्य जीवन में पति और पत्नी दोनों एक दूसरे की रुचि और आवश्यकता के अनुसार स्वयं को ढालना पड़ता है, तभी जीवन की सुंदरता और सार्थकता बनती है। और तुम्हारी माँ भी संस्कारवान स्त्री थी और धीरे धीरे आश्रम के जीवन में रमने लगी थी। लाओ मुझे दो, इतना भी कष्ट मत उठाओ। गृहस्थी केवल स्त्री संभालती है, ऐसा तो किसी शास्त्रों में नहीं लिखा है। हम्म, इसमें पुरुषों की भी हिस्सेदारी होनी चाहिए, है कि नहीं?
हाँ, परंतु तब जब उन्हें रसोई का कुछ ज्ञान हो, अन्यथा रसोई को हाथ बनते देर नहीं लगती। आप रहने दीजिए स्वामी, ये स्त्रियों का कार्य है।
कदाचित आप क्या छिपा रही हैं?
नहीं स्वामी,
दिखाए मुझे।
कुछ विशेष नहीं है, आ, मात्र सिलबट्टे में उंगली दब गई थी।
कदाचित क्षत्राणी ही इतनी सहनशील हो सकती है। इससे आपको शीघ्र आराम मिल जाएगा। किंतु अब आपको कोई कार्य नहीं करना है, केवल आराम करना है, समझिए आप?
देवी रेणुका, अब आप एक साध्वी हैं, इस शस्त्राभ्यास की क्या आवश्यकता है?
ऋषिवर, जीवन में जितनी शास्त्र ज्ञान की आवश्यकता है उतना ही शस्त्र चालन का ज्ञान भी आवश्यक है। मनुष्य को जीवन में कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। कहीं विद्वता काम आती है तो कहीं वीरता।
देवी देखिएगा, अब ये पौधा शीघ्रता से बढ़ेगा।
हम दोनों इसके माता पिता जो बन गए हैं, खूब ध्यान रखेंगे इसका, अपने आने वाले संतान के भांति।
हे महादेव, रेणुका को आत्मबल दीजिएगा।
बधाई हो ऋषिवर, आप पिता बन गए हो। रेणुका माई ने एक सुंदर और स्वस्थ बालक को जन्म दिया है।
परशुराम परशुराम।
राजकुमारी होकर भी रेणुका ने आश्रम का साध्वी वाला जीवन कुशलतापूर्ण निभाया। आश्रम के दैनिक कार्य करते हुए भी रेणुका ने कभी भी शस्त्राभ्यास नहीं त्यागा। मैंने जब भी उनसे कहा ऋषि के जीवन और शस्त्र का क्या मेल, तो उनका उत्तर होता था कि धर्म की रक्षा हेतु शस्त्र और शास्त्र दोनों का महत्व समान है।
तो फिर उनसे ऐसा कौन सा अपराध हो गया पिताजी जिसका दंड उन्हें इस प्रकार भोगना पड़ा?
चित्ररथ गंधर्व की सुंदरता पर मोहित हो गई थी वो, और उसके साथ रास रंग में अपनी सुधबुध खो बैठी थी। तुम्हें संदेह हो रहा है राम? वो मन ही मन सोचने लगी थी कि वो और चित्ररथ सरोवर में जल क्रीड़ा करते हुए रास रचा रहे हैं।
अर्थात मां ये बातें मात्र सोच रही थी, वास्तव में तो वो उस गंधर्व से दूर थी पिताजी।
तो क्या हुआ? मानसिक व्यभिचार शारीरिक व्यभिचार के समान ही दंडनीय है। पाप कर्म का पहला बीज मन में ही पड़ता है, इसलिए मैंने उन्हें दंडित किया।
पिताजी, कीचड़ में कमल के रहने से वो कमल अपवित्र नहीं हो जाता। मां ने वर्षों तक राजसी जीवन जिया, फिर उसका त्याग करके उन्होंने आश्रम के दायित्व को दीर्घकाल से सफलतापूर्वक निभाया। अब यदि एकाएक राज वैभव उनके समक्ष जीवंत उठे तो ऐसे में उनका आस्तिक होना स्वाभाविक है। एक पंछी को वर्षों तक पिंजड़े में कैद करने से क्या वो उड़ना भूल जाता है? मां पूर्णतः पवित्र थी।
मनसा वाचा कर्मणा का सिद्धांत यही है कि मन से, वचनों से एवं कर्मों से किया गया समर्पण ही सर्वांगीण समर्पण माना जाता है।
यदि मां का यदि मां का मन चंचल हुआ भी था तो आप उन्हें कोई मानसिक दंड दे देते। उनकी देह से तो कोई अपराध नहीं हुआ था पिताजी।
राम, पुत्र राम, दुखी मत हो। तुमने तो पिता की आज्ञा का पालन करते हुए वो कर दिखाया है जो ना तो कभी किसी ने किया है और ना ही कोई कर सकेगा। तुमने प्रशंसनीय कार्य किया है पुत्र।
प्रशंसनीय कार्य? पिताजी, मैंने घोर निंदा वाला कार्य किया है। जघन्यता की पराकाष्ठा थी मेरे कृत्य में। युग युगांतर तक संसार मुझे अपनी ही माता का वध करने वाला कुपुत्र कहेगा और मैंने प्रशंसनीय कार्य किया। मातृ हंता पुत्र के लिए तो तर्पण तक की भी कोई युक्ति नहीं बनी है इस ब्रह्मांड में।
ऐसा मत कहो पुत्र, मेरा आशीष सदैव तुम्हारे साथ है। चाहो तो अपने कल्याण के लिए मुझसे वर मांग लो पुत्र।
ये कलंक का कीचड़ किसी जल से नहीं धुलेगा पिताजी। यदि फिर भी आप मेरा कल्याण करना चाहते हैं तो मुझे इस ग्लानि से उबरने के लिए मुझे दो वरदान दीजिए।
अवश्य पुत्र, जो मांगोगे वो मिलेगा।
मेरी मां और मेरे भाइयों का जीवन मेरा पहला वर, और मेरा दूसरा वर होगा उनकी स्मृति का लोप। उन्हें इस घटना के बारे में कुछ भी स्मरण न रहे।
तथास्तु।
देव, भले ही परशुराम ने वरदान के द्वारा अपने माता और भाइयों को जीवन प्रदान करवाया, किंतु क्या उससे उन पर लगा मातृ हत्या का कलंक धुल जाएगा?
महेश्वरी, ये संसार भी बहुत विचित्र है। अच्छाई अधिक दिन तक कोई स्मरण नहीं रखता, किंतु बुराई सब सदैव के लिए अपनी स्मृति में बसा लेते हैं। जैसे कि एक समय सृष्टि के रचयिता ब्रह्मदेव के साथ हुआ था।
सृष्टिकर्ता ब्रह्मदेव के साथ आपका संकेत किस ओर है देव?
प्रिय, ये उस समय की बात है जब ब्रह्मदेव ने सृष्टि की रचना आरंभ की थी। देवर्षि नारद, सप्तऋषि, दक्ष आदि के मानसिक सृष्टि के पश्चात उन्होंने संध्या, रति और कामदेव आदि को मन से उत्पन्न किया। कामदेव को उन्होंने मोहन, मारण आदि काम बाण प्रदान किए, जिनके प्रयोग से स्त्री पुरुष आकृष्ट होकर आपस के समागम से संतान उत्पत्ति कर सके। किंतु चंचल मन कामदेव ने अपने बाणों के प्रभाव का परीक्षण करने के लिए उसे ब्रह्मदेव और संध्या पर ही चला दिया। देखते ही देखते ब्रह्मदेव संध्या के प्रति आकृष्ट हो गए। चूंकि संध्या को ब्रह्मदेव ने अपने मन से उत्पन्न किया था, वो उनके लिए पुत्री के समान थी। परिणाम स्वरूप ब्रह्मदेव को शापित होना पड़ा। दोष कामदेव का था, किंतु उसका फल ब्रह्मदेव को भोगना पड़ा। संसार में उन्हें अपूज्य घोषित कर दिया गया।
ये तो सत्य है देवेश्वर, परशुराम को भी जगत में सब एकमात्र हंता के रूप में ही जानेंगे, परंतु ये भूल जाएंगे कि उन्होंने ही वरदान देकर अपने माता और भाइयों को पुनः जीवन दान दिलाया।
ये कलंक का कीचड़ किसी जल से नहीं धुलेगा पिताजी।
अपने वचन का पालन करो, रेणुका का वध कर दो राम, और जो भी तुम्हें रोकने का प्रयास करे उसका भी वध कर दो राम।
ऐसा क्या अपराध हो गया है माता से जो आप उनको ये दंड देना चाहते हैं?
तुमने वचन दिया है राम, बिना प्रश्न किए मेरी आज्ञा का पालन करोगे।
आप कहाँ चले गए थे पिताश्री? सायं वंदन का समय हो गया था।
माँ भी आपके बारे में पूछ रही थी, आपने उन्हें भी कुछ नहीं बताया।
कुछ आवश्यक कार्य से राम के पास गया था। तुम्हारी माँ कहाँ है?
अब वो माँ।
इस शशक का आप शीघ्र उपचार करो, न जाने किसने इसे घायल कर दिया है। राम, क्या हुआ? ऐसे क्या देख रहे हो? राम, क्या क्या हुआ मेरे लाल? सदैव सूर्य भांति चमकने वाले मेरे पुत्र के नेत्रों में आज बादल क्यों उमड़ घुमड़ रहे हैं? राम, क्या हुआ? क्या हो गया है इसे अचानक ऋषिवर?
आप कुछ नहीं, अब मुझे बोल रहा था कि माँ की बहुत याद आ रही है, इसलिए मेरे साथ चला आया। अपनी माँ से बहुत प्रेम करता है ना, कभी कभी भावनाओं पर नियंत्रण करना असंभव हो जाता है।
उठो उठो उठो, तुम मेरे वीर पुत्र हो ना, और वीर कभी ऐसे विलाप करते हैं क्या? बस मेरे लाल, बस।
गुरुदेव,
मूर्ख, तू सदैव मेरी साधना भंग करने चलाता है। तू मेरा शिष्य नहीं, शत्रु है, शत्रु।
अब गुरुदेव, अब ये आप कौन सी साधना कर रहे थे?
धूम्र सिद्धि कर रहा था मैं। दैत्य गुरु शुक्राचार्य ने भी धूम्र सिद्धि करके मृत संजीवनी विद्या प्राप्त की थी। मैं तेरे लिए यह सिद्धि कर रहा था, तूने इसे ही भंग कर दिया।
मैं क्या करूं गुरुदेव, मैं मैं बहुत दुखी हूं उस राम के कारण। ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे उसका पूरा परिवार संकटों से गिर जाएगा, परंतु वहां तो सब सामान्य है। अब आप ही कुछ करें गुरुदेव, अब आप ही कुछ करें।
सोचने दे मुझे।
बचाओ, कोई रक्षा करो,
रुको।
बचाओ, कोई रक्षा करो। ये दुष्ट लोग मार देंगे मुझे और मेरे बच्चे को। क्या बिगाड़ा है मेरे बच्चे ने तुम्हारा? बचाओ, कोई तो रक्षा करो।
तेरा बेटा इस महामारी की जड़ है। यदि इस जड़ को ही काट दिया तो यह वृक्ष फल फूल नहीं पाएगा। मारो इसे।
ऐसे पुरुष हो तुम सब, एक अबला स्त्री पर अत्याचार कर रहे हो।
एक नन्हे बालक के प्राण हरना चाहते हो।
इसके कारण पूरा गांव विपदा में है। अगर गांव को संकट मुक्त करना है तो इनको मरना ही होगा।
ये मेरी शरण में है और शरणार्थी की रक्षा करना मेरा धर्म है।
ऋषि कुमार, हमारी तुमसे कोई शत्रुता नहीं है। उचित तो यही होगा कि तुम हमारे मार्ग से हट जाओ। देख क्या रहे हो? मारो इसको।
कौन है आप और ये लोग आपका पीछा क्यों कर रहे थे?
मेरे बच्चे को कोई असाधारण रोग हो गया है, जिसके कारण गांव वाले मेरे बच्चे को मारना चाहते हैं। सुना है इसका उपचार मात्र ऋषि जमदग्नि के पुत्र सुषेण ही कर सकते हैं। इसीलिए मैं छिपते हुए वहां जा रही थी, लेकिन मेरा बच्चा रो पड़ा और ये जान गए और ये हमारे पीछे पड़ गए।
आप ऋषि जमदग्नि के आश्रम जा रहे हैं?
हाँ।
आइए, मैं आपको छोड़ देता हूँ।
ऋषि कुमार, आप बहुत अच्छे हैं, भगवान आपका भला करे।
मुझे आपकी अवस्था देख नहीं लगता कि आप आश्रम तक पैदल चल के जा सकती हैं। एक कार्य कीजिए, आप तुरंत पर बैठिए,
मुझे घोड़े से बहुत डर लगता है, मैं धीरे धीरे चल लूंगी।
अपना सामान और बच्चे को मुझे ही दीजिए।
हाँ। हाँ।
ऋषि कुमार, बच्चा रो रहा है, फरसा लग जाएगा। आप फरसा मुझे दे दीजिए, मैं लेके चलूंगी।
फरसे की धार बहुत तेज है, आप चोटिल हो सकती हैं।
अरे मेरी पोटली गिर गई, मैं उठा लेती हूँ।
आप कष्ट मत कीजिए। लीजिए, आ गया जमदग्नि जी का आश्रम। कहाँ चली गई आप? जमदग्नि ऋषि का आश्रम आ गया है।
जिस शस्त्र ने तुम्हारी देह भंग की है, तुम उस शस्त्र को चुरा कर ले आओ तो कदाचित हम तुम्हारी देह को पुनः एक कर सकते हैं। तब तुम और भी अधिक शक्तिशाली होकर अपनी साधना पूरी कर सकोगे। नक्षत्रों की स्थिति के बदलने से पहले अपनी सिद्धि पूरी करने का प्रयास करो, अन्यथा तुम्हें डामर शक्ति ही मार देगी। ये साधना कोई खेल नहीं है।
नहीं गुरुदेव, दामर शक्ति द्वारा मैं अपनी मृत्यु नहीं होने दूंगा। मैं अपनी अधूरी साधना पूर्ण करूंगा और उसके पश्चात उस दुष्ट राम से अपना प्रतिशोध लूंगा। गुरुदेव, गुरुदेव कहां हैं आप? ये देखिए, मैं उस दुष्ट राम से उसका फरसा चुरा लाया। <laughs> गुरुदेव आप फिर।
राम।
तुम तो यहां छुपे हुए सुरक्षित हो।
प्रणाम ऋषिवर। ऋषिवर, मेरा नाम हरिया है, मैं पास के गांव में रहता हूँ। आपके पुत्र ने मेरी गाय चुरा ली है।
मेरे पुत्र ने अवश्य आपको भ्रम हुआ है।
ऋषिवर, मैं सत्य कह रहा हूँ, आपके पुत्र राम ने ही मेरी दुधारू गाय चुराई है।
ये क्या कह रहे हो आप? भला राम क्यों चुराएगा आपकी गाय?
यदि आपको विश्वास नहीं तो आप स्वयं चल के मेरे साथ देख सकते हैं। आइए आइए, इधर आइए। ये देखिए, ये रही मेरी गाय।
राम के पास ये गाय, ये कहां से आई?
आएगी कहां से, चुराई है राम ने।
राम किसी की गाय नहीं चुरा सकता। मैं अपने भाई को भली भांति जानता हूँ।
प्रणाम पिताजी। चोरी मैंने नहीं की है, ये तो अपने आप यहां पर आई है।
अपने आप कैसे आई है यहाँ पे? तुम ही चुरा के लाए हो मेरी गाय को।
माना कि गाय तुम्हारी है हरिया, परंतु इनके यहां आने का कोई तो कारण होगा।
अब वो सब मैं नहीं जानता, मुझे बस मेरी गाय दे दो।
हाँ तो मैंने कब मना किया? ले लो। यदि ये तुम्हारे साथ जाना चाहती हैं तो ले जाओ।
मेरी गाय है, मेरे साथ क्यों नहीं जाएगी?
हरिया, गाय बहुत ही समझदार पशु होती है। इन्हें किसके साथ रहना है इसका निर्णय इन्हें करने दो।
कजरी, चलो आओ इधर।
कजरी,
रिया, बस रुक जाओ।
मैं बताता हूं पिताजी कि सत्य क्या है। जब गौ माता ने दूध देना बंद कर दिया तो हरिया ने इनका सत्कार करना बंद कर दिया, इनका भोजन पानी बंद कर दिया, फिर इन्हें ले जाकर वन में छोड़ दिया।
हरिया, तुमने गौ माता को अनाथ की भांति वन में छोड़ दिया?
हाँ तो क्या हुआ, गाय मेरी है, मैं उसके साथ जो चाहे करूं।
हरिया, गाय मात्र पशु नहीं होती हैं। गाय अपने स्वामी, उनके परिवार वालों को दूध देती है और गाय का दूध अमृत के समान होता है। किसी हिंसक पशु का आहार बनने के पहले मैं वहां से गुजर रहा था तो मैंने इन्हें मरणासन्न अवस्था में देखा। फिर मैंने इनके भोजन पानी का प्रबंध किया। मैंने एक चरवाहे को इनकी सुरक्षा के लिए नियुक्त किया और मैंने उससे कहा, जब ये स्वस्थ हो जाएं तो इन्हें जाने दे, ये जहां से आई हैं वहां चली जाएंगी। परंतु ये गई नहीं, अपने आप यहां चली आई।
हरिया, गाय अपने जीवन काल में जितनी सेवा अपने स्वामी और उसके परिवार की करती है, हम पूरा जीवन लगा के भी उसकी सेवा करें ना, फिर भी उसका ऋण नहीं चुका सकते हैं। क्या माँ का ऋण कोई पुत्र चुका सकता है?
मुझसे भूल हो गई ऋषिवर। कजरी, मुझे क्षमा कर दो। अब तुम सुख से यहीं रहो, मैं चलता हूँ।
हरिया, गौ माता संवेदनाओं को समझती हैं। गौ माता, हरिया ने अपनी गलती स्वीकार कर ली है, आप उसे क्षमा करें और अपने धाम को पधारें।
हरिया, गाय माँ का रूप होती है। ईश्वर द्वारा दिया हुआ मनुष्य को एक अनमोल वरदान है गौ माता। कुछ लोग गाय का दूध निकाल कर उसे वन में भटकने के लिए छोड़ देते हैं, वो बहुत बड़ा पाप करते हैं। हम गौ माता को नमन करते हैं।
गुरुदेव कहाँ हैं आप? मैं नहीं जी पाऊंगा आपके बिना गुरुदेव। गुरुदेव आप कहाँ रह गए? मैं मैं उस दुष्ट राम का फरसा चुरा लाया था। समय रहते आप आते तो मेरा ये शीश धड़ से जुड़ जाता अभी तक।
समय फिर आएगा डरनाथ। उस राम के पीछे निश्चित कोई दिव्य शक्ति है।
ऐसा क्या देख लिया आपने गुरुदेव जो इतना प्रसन्न हो रहे हैं?
कुंडली में नाग, सहस्त्र फन वाला नाग,
कौन सा नाग? कैसा नाग?
वो तो समय के गर्भ में छुपा हुआ है। अब हमें चैन से बैठ के प्रतीक्षा करनी है।
प्रतीक्षा।
आप कौन हैं आप?
मैं पाप हूं। इच्छा ना होते हुए भी सभी मुझे अपनाते हैं। मैंने आपको भी अपने प्रभाव में लेने का अत्यधिक प्रयास किया, किंतु पाया कि आप तो निष्पाप हैं, मन, कर्म और आत्मा से पूर्ण शुद्ध हैं।
परंतु आप यहाँ किस प्रयोजन से आए हैं?
भृगुकुल शिरोमणि राम, एक निर्मल मन वाला ही मेरी सहायता कर सकता है। आप निर्मल मना है। मैं बड़ी आशा लेकर आपके समक्ष प्रस्तुत हुआ हूं। मेरी सहायता करें।
किंतु मैं आपकी सहायता क्या कर सकता हूँ?
मेरी सहायता करने से पहले आपको मेरी कथा जाननी होगी।
हम्म, रुको, इधर आओ। बालक पुष्प तोड़ रहे थे, हम्म, यूं पुष्प को तोड़ते नहीं है।
हमसे भूल हो गई ऋषिवर, हमें क्षमा कर दीजिए,
<laughs> देखो हमारे बगिया में चारों तरफ कितने तरह के सुगंधित पुष्प खिले हुए, अलग अलग रंगों के हैं। इन सब पुष्पों में अलग अलग सुगंध भी आती है। देखो कितने मनमोहक हैं, है ना? ये ईश्वर का अनुपम उपहार है हमारे लिए। और ये सब उगते कहाँ है? इसी एक धरती पर, है ना? इसलिए हमें इसे यूं नष्ट नहीं करना चाहिए। ये उपहार है ईश्वर का, है ना?
हमें क्षमा कर दीजिए।
कोई बात नहीं बच्चों, अब हम तुम्हें दिखाते हैं कि ये धरती माँ कैसे उपहार देती है, है? कैसे हमारे अनेक रोगों का उपचार करती है, हमारे लिए और प्राणियों का पेट भरती है। हा? आओ मैं तुम्हें दिखाता हूं, आओ मेरे साथ आओ। बच्चों अब ध्यान से सुनो, ये तुलसी है, ये शुद्ध और पवित्र होती है। शुद्ध होने के साथ साथ कई प्रकार से उपयोगी भी है। इनसे हमें श्वास लेने के लिए शुद्ध प्राणवायु प्राप्त होती है, समझे? और ये है गुड़हल, ये भी कई प्रकार से उपयोग में आता है। अपच, कब्ज और कई प्रकार के ज्वर को भी ठीक करता है। हुँ? और ये देखिए, ये है गेंदे का फूल, ये भी कई प्रकार से उपयोग में आता है। सुबह इसको खाने से हमारे नेत्रों की ज्योति तेज होती है। हाँ, समझे? तो इस प्रकार से इतनी सारी औषधियां हैं ये धरती मां हमें देती है। कई प्रकार की औषधियां इनसे बनती हैं जो हमारे लिए अनेक प्रकार से उपयोगी भी हैं।